हमारे नए Galli News India channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
दोस्तों, आप सभी को पता ही होगा, 2 दिन पहले एक Suresh Chavhanke नाम के व्यक्ति ने एक बहुत ही घिनौनी बात की थी। Sudarshan News के एंकर और एडिटर इन चीफ, इन्होंने एक घिनौनी बात कहकर ये वीडियो अपने ट्विटर प्रोफाइल पे भी अपलोड किया। वो कह रहे थे कि मुसलमान लोग आईपीएस और आईएएस के कठिन एग्जाम कैसे पास कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मुसलमान लोगों की घुसपैठी सरकारी नौकरशाही में। इस चीज को लेकर पूरे देश में बहुत विरोध हुआ। लोग अपने अपने लोकल पुलिस स्टेशन गए FIR दर्ज करने के लिए। कल मैं भी पुलिस स्टेशन गया। आज सुबह मेरी मीटिंग हुई Mumbai Police Commissioner Parambir Singh ji से। मैंने उनको रिक्वेस्ट किया कि इस व्यक्ति पर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। मैं धन्यवाद देना चाहूंगा, शुक्रिया करना चाहूंगा दिल्ली High Court का। उन्होंने ये शो ब्रॉडकास्ट होने से पहले उस पर स्टे लगा दिया और ये शो ब्रॉडकास्ट नहीं होने दिया। मैं दरख्वास्त करना चाहूंगा पुलिस से कि इस व्यक्ति पे सख्त से सख्त कार्रवाई हो और एक official FIR section IPC section 153A के तहत दर्ज हो गई है Suresh Chavhanke के नाम पर, because he was promoting enmity between groups on the base of religion, race, language etcetera, IPC section के तहत। और मैं यही कहना चाहूंगा कि वो मुसलमान हो या कोई भी धर्म या कोई भी वर्ग का इंसान हो, हर एक व्यक्ति को, हर एक इंडियन को हक है पढ़ाई कर आईपीएस और आईएएस में दाखिल होने का। हर एक इंसान को अधिकार है पढ़ लिखने का और आप कोई नहीं होते और कोई उसको डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकता है, कोई भी किसी भी रिलीजन को डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकता है और सिविल सर्विसेज के कैंडिडेट्स को आप डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकते हो। मैं दरख्वास्त करूंगा पुलिस से कि इस व्यक्ति पे जल्द से जल्द कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो और इसके सारे सोशल मीडिया हैंडल्स भी सस्पेंड होने चाहिए, क्योंकि तभी लोगों को समझ में आएगा कि इस देश में, इस समाज में हेट मॉन्गर्स की कोई जरूरत नहीं है और hate mongering speeches will not be tolerated in this country. Thank you. जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भीम, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, आप सभी को पता ही होगा, 2 दिन पहले एक Suresh Chavhanke नाम के व्यक्ति ने एक बहुत ही घिनौनी बात की थी। Sudarshan News के एंकर और एडिटर इन चीफ, इन्होंने एक घिनौनी बात कहकर ये वीडियो अपने ट्विटर प्रोफाइल पे भी अपलोड किया। वो कह रहे थे कि मुसलमान लोग आईपीएस और आईएएस के कठिन एग्जाम कैसे पास कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मुसलमान लोगों की घुसपैठी सरकारी नौकरशाही में।
इस चीज को लेकर पूरे देश में बहुत विरोध हुआ, लोग अपने अपने लोकल पुलिस स्टेशन गए FIR दर्ज करने के लिए। कल मैं भी पुलिस स्टेशन गया। आज सुबह मेरी मीटिंग हुई Mumbai Police Commissioner Parambir Singh ji से। मैंने उनको रिक्वेस्ट किया कि इस व्यक्ति पर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। मैं धन्यवाद देना चाहूंगा, शुक्रिया करना चाहूंगा दिल्ली High Court का। उन्होंने ये शो ब्रॉडकास्ट होने से पहले उस पर स्टे लगा दिया और ये शो ब्रॉडकास्ट नहीं होने दिया। मैं दरख्वास्त करना चाहूंगा पुलिस से कि इस व्यक्ति पे सख्त से सख्त कार्रवाई हो और एक official FIR section IPC section 153A के तहत दर्ज हो गई है Suresh Chavhanke के नाम पर, because he was promoting enmity between groups on the base of religion, race, language etcetera, IPC section के तहत। और मैं यही कहना चाहूंगा कि वो मुसलमान हो या कोई भी धर्म या कोई भी वर्ग का इंसान हो, हर एक व्यक्ति को, हर एक इंडियन को हक है पढ़ाई कर IPS और IAS में दाखिल होने का। हर एक इंसान को अधिकार है पढ़ लिखने का और आप कोई नहीं होते और कोई उसको डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकता है, कोई भी किसी भी रिलीजन को डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकता है और सिविल सर्विसेज के कैंडिडेट्स को आप डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकते हो। मैं दरख्वास्त करूंगा पुलिस से कि इस व्यक्ति पे जल्द से जल्द कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो और इसके सारे सोशल मीडिया हैंडल्स भी सस्पेंड होने चाहिए, क्योंकि तभी लोगों को समझ में आएगा कि इस देश में, इस समाज में हेट मॉन्गर्स की कोई जरूरत नहीं है और hate mongering speeches will not be tolerated in this country. Thank you. जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भीम, अल्लाह हाफिज।